Ramcharan sir की बेटी पैदा हुई और उन्हें ऐसे गिफ्ट्स मिले जो आप सोच भी नहीं सकते। और आखिरी गिफ्ट mukesh ambani सर का है, तो ध्यान से रुकिएगा। पहला, Alia Bhatt. आलिया मैम और Ramcharan सर ने आर आर मूवीज में काम किया है। आलिया मैम ने उनके बच्ची को 5 लाख की गोल्ड रिंग गिफ्ट की है। मैं कहूंगा बेस्ट गिफ्ट, क्योंकि गोल्ड के प्राइस हमेशा ही बढ़ते रहेंगे और किसी के बढ़े ना बढ़े। दूसरा, Chiranjivi. Chiranjivi सर दादा बनने की खुशी में अपनी पोती को 50 लाख का डायमंड ब्रेसलेट दिया है। मैं कहूंगा बेस्ट गिफ्ट, क्योंकि डायमंड, गोल्ड, इन सब के प्राइसेस हमेशा बढ़ते ही है, कभी घटते तो आपने देखे नहीं होंगे। तीसरा, Ramcharan. पिता बनने की खुशी में Ramcharan सर ने अपनी बीवी और बच्ची को एक 30 करोड़ का अपार्टमेंट दिया मुंबई में। मैं कहूंगा बेस्ट गिफ्ट। रियल एस्टेट में पैसा डालने का मतलब है हीरे की खान में ही पैसा डालना, क्योंकि इसका रेट बढ़ता ही जाएगा, रुकने वाला नहीं है। बच्ची के बचपन में ही रियल एस्टेट बन गया, इन्वेस्टमेंट हो गई। चौथा, junior NTR. Junior NTR sir Ramcharan sir के काफी अच्छे दोस्त हैं और इसी दोस्ती में जूनियर NTR सर ने उनकी बच्ची को एक एडवांस झूला दिया जिसकी कीमत है 1.5 लाख रुपए। मैं कहूँगा एवरेज गिफ्ट। वो बच्ची उस झूले का कुछ साल ही इस्तेमाल करेगी और फिर भूल भी जाएगी कि ये कभी NTR सर ने उन्हें गिफ्ट दिया था। पांचवा, Allu Arjun. अल्लू सर और राम सर काफ़ी अच्छे दोस्त हैं और इन्होंने तेलुगु इंडस्ट्री में काफ़ी हिट मूवीज दी है। अल्लू सर ने उनकी बेटी को एक गोल्ड की चेन दी जिसकी कीमत है 5 लाख रुपए। लड़की के पैदा होने पे ही इतनी ज्वेलरी गिफ्ट मिल गई है कि आगे जाकर पैसा ही पैसा होगा। बाकी लड़की वाले लोगों सीख लो। छठवा, Nimrat शिरोडकर। Nimrat मैम उपासना मैम के काफी अच्छी दोस्त है और इन्होंने बेबी को एडवांस स्ट्रोलर दिया जिसकी कीमत है 30,000 रुपए। जैसा मैंने पहले भी बताया था, ये वाली चीजें तो माँ बाप भी ले के दे सकते हैं, आप कुछ अलग गिफ्ट क्यों नहीं देते, तो इसलिए एवरेज गिफ्ट। सातवां, Salman Khan. सलमान सर और Ramcharan की अच्छी दोस्ती है। सलमान सर ने Ramcharan की बेबी को एक्सपेंसिव सॉफ्ट टॉयज दिए जिसकी कीमत है 2 लाख रुपए। मैं कहूंगा एवरेज गिफ्ट, क्योंकि ये वही गिफ्ट है जो उनके माँ बाप भी उन्हें दे सकते हैं, तो कुछ अलग दे देते भाई साहब। आठवां, Mahesh Babu. Mahesh Babu सर ने Ramcharan सर के क्लोज फ्रेंड्स में है और इन्होंने अपनी ब्लेसिंग्स से 80,000 की एक गोल्ड चेन भेजी। आपको पता ही है मेरा जवाब क्या होगा। नौवा, SS RajMouli. SS RajMouli south के सबसे बड़े डायरेक्टर है। सर ने इनको एक ऑडी Q3 car gift की जिसकी कीमत है 92.9 लाख। इस गिफ्ट पे कोई कमेंट्स नहीं होंगे क्योंकि ये राजमौली सर का आशीर्वाद है, तो नो कमेंट्स। दसवां, mukesh ambani. mukesh सर ने गोल्ड की क्रेडल दी जो 1 करोड़ की थी उनकी बेटी के लिए। मैं कहूंगा बेस्ट गिफ्ट। लड़की पैदा होने पर कोई इज्जत नहीं देता, mukesh सर ने बहुत इज्जत दी है और बहुत काम की चीज दी है जो लड़की के आगे तक काम आएगी और इसकी वैल्यू हमेशा बढ़ती रहेगी। तो।
ये वाले गिफ्ट्स पसंद आए? ऐसे और गिफ्ट्स के आइडियाज मैंने दिए हुए हैं।